हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ONGC और BHEL के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है मोनार्क नेटवर्क कैपिटल लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें साढ़े छह परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी अच्छा मोमेंटम है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टी थ्री रुपीज का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो मोनार्क नेटवर्क कैपिटल ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, तो इसी चलते इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है अभी फिलहाल अपकमिंग में है। बाद में जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Equitas small finance bank limited. ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पाँच परसेंट से ज़्यादा करेक्ट होता नजर आया, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक अच्छा खासा करेक्शन है, एक काफ़ी बड़ी गिरावट है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वो एटी टू रुपीज़ का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का, और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट भी फाइनली आ चुकी है, जो कि नाइन्थ ऑफ अगस्त यानी कि नौ अगस्त की रहने वाली है। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छा देखने को मिल जाता है, इस चीज़ पे आपकी नज़र बना के रखिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है A S I industries limited. ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और थर्टी वन रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अब आप लोग कंपनी के शेयर का प्राइस देख करके ही समझ गए होंगे कि ये एक पेनी स्टॉक है। और अगर हम लोग इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो ए एस आई इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट थ्री फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे पैंतीस पैसे यानी कि थर्टी फाइव पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छी देखने को मिल जाती है और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्टीन्थ ऑफ सितंबर यानी कि तेरह सितंबर की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है अरविंद लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें तीन परसेंट से ज़्यादा करेक्ट होता देखने को मिला, because company के जो क्वार्टर वन रिजल्ट्स हैं वो ज़्यादा कुछ खास नहीं आए और एक्सपेक्टेशंस के काफ़ी नीचे रहे। इसी चलते कंपनी के शेयर पे इतना करेक्शन आया और three hundred and seventy four rupees के ऊपर में जो है कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो अरविंद लिमिटेड ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फोर रुपीज़ का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे चार रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छा देखने को मिल जाता है, बट इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है हजूर मल्टी प्रोजेक्ट्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है कल के ट्रेडिंग सेशन में दोबारा से एक बारी पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगाता नजर आया। मॉर्निंग में तो नॉर्मली ट्रेड हो रहा था, लगभग दो ढाई बजे के बाद में अपर सर्किट पे लॉक हुआ और फोर हंड्रेड एंड थ्री रुपीज़ के ऊपर में जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस रहा। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो हजूर मल्टी प्रोजेक्ट्स ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे दस गुना हो जाएंगे। और इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी फिलहाल अपकमिंग में है। अगेन जब भी अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ONGC, यानी कि oil and natural gas corporation. ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पॉइंट सिक्स परसेंट के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और थ्री हंड्रेड एंड थर्टी थ्री रुपीज़ का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अब ONGC की तरफ से एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे जेफरीज करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है और जेफरीज ने जो है ONGC के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस यहाँ पे दिया गया है वो थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का दिया है। लगभग तीन सौ तैंतीस रुपये से लेके तीन सौ नब्बे रुपये तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे जेफरीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है ONGC के शेयर के ऊपर में। अब देखा जाए oil and natural gas corporation limited जो कंपनी है फंडामेंटली फाइनेंशियली तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, ऊपर से एक पीएसयू यूनिट भी है जिसके चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और जो इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट है वो कंपनी पे भरपूर मजबूत हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा फाइनेंशियली कंपनी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग नजर आती है, शेयर प्राइस भी अभी एक अच्छे खासे वैल्यूएशन पे ट्रेड हो रहा है और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए ONGC के शेयर को होल्ड करते हैं आपका टारगेट यहाँ से डबल से भी ज़्यादा हो सकता है। बट फिलहाल ये जो तीन सौ नब्बे रुपये का टारगेट जेफरीज ने हमें दिया है ये आपका एक शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म का टारगेट रहने वाला है। वैसे तो काफ़ी इजीली शॉर्ट टर्म में अचीव हो सकता है, बट अगर मार्केट्स बाय चांस कोई करेक्शन लेते हैं तो भी हद से हद तक आपको मिड टर्म तक ये टारगेट अचीव होता देखने को मिल जाएगा।
अब ONGC काफ़ी अच्छी कंपनी है, ना ही कंपनी के अंदर में कोई प्रॉब्लम है, ना ही शेयर के अंदर में कोई प्रॉब्लम है और थ्री नाइन्टी रुपीज़ के टारगेट के लिए डेफिनेटली आप लोग ONGC के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं और ज़रूर से कंपनी के शेयर पे आपकी जो नज़र है वो बना करके रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है BHEL यानी कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग दो परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी थ्री रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अब BHEL की तरफ से काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स को जो है एक काफ़ी बड़ा ऑर्डर यहाँ पे मिल चुका है। अगर आपको थोड़ा सा डिटेल के अंदर मैं बताऊं तो यहाँ पे BHEL इनको यहाँ पे लगभग 25.75 मिलियन यूरोस का ऑर्डर मिला है, जो कि इंडियन रुपीस के अंदर में अगर आप कन्वर्ट करते हैं रफली 230 करोड़ रुपीस बन जाता है। मतलब 230 करोड़ रुपए का टोटल ऑर्डर वैल्यू है। और आपको बताऊं ये जो ऑर्डर है थेल्स रिलायंस डिफेंस सिस्टम्स यानी कि TRDS से इनको मिला है और इसके तहत इनको जो है ट्रांसमिट रिसीव मॉड्यूल्स को जो है मैन्युफैक्चर करना होगा और फिर सप्लाई करना होगा। साथ ही साथ में कंपनी ने ऑलरेडी रेगुलेटरी फाइलिंग्स के अंदर में कह दिया है, ये ऑर्डर को यहाँ पे आप कह सकते हैं पंच इन कर दिया है। कहीं ना कहीं ऑर्डर पूरी तरीके से कंफर्म है और कहीं ना कहीं एक काफ़ी बड़ी और पॉजिटिव चीज़ भी है। देखिए 230 करोड़ रुपए का ऑर्डर है और काफ़ी बड़ी कंपनी से ऑर्डर मिला है, तो कहीं ना कहीं अगर ये ऑर्डर एक बार सही से शिप हो जाता है, सही से फुलफिल हो जाता है, तो आगे भी रेगुलरली ऐसे ऑर्डर्स कंपनी को मिल सकते हैं। इसके भी काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस रहने वाले हैं। तो इसलिए ज़रूर से भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा, because सीधी सी बात है जितने ज़्यादा ऑर्डर्स कंपनी को मिलेंगे कंपनी की ऑर्डर बुक उतनी बड़ी होगी, कंपनी का जो रेवेन्यू और सेल्स है वो भी उतना ही ज़्यादा बड़ा होगा और फिर एंड तक आते आते प्रॉफिट और शेयर प्राइस भी उसी तरीके से आपको जो है इंक्रीज होता नजर आएगा। तो ज़रूर से भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिए, हो सके तो आपके वॉच लिस्ट के अंदर में भी ऐड कर लीजिए। एट the and ये भी एक पीएसयू यूनिट ही है, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का सपोर्ट कंपनी के पास में जो है भरपूर मौजूद है, इसलिए कंपनी के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा। बाकी BHEL हो गया या फिर यहाँ पे हो गया, अ, ONGC, इन दोनों कंपनीज के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.